हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GK Zone में। तो गाइस, झारखंड रिवीजन में आज हम रिवाइज करने वाले हैं झारखंड में संचालित प्रमुख ऑपरेशंस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, झारखंड राज्य में संचालित ऑपरेशन ग्रीन हंट का संबंध किससे है? तो ग्रीन हंट का संबंध है नक्सलवाद उन्मूलन से। नेक्स्ट है, झारखंड में संचालित ऑपरेशन अग्निदूत का संबंध किससे है? इसका भी संबंध है नक्सलवाद उन्मूलन से। तीसरा है, झारखंड राज्य के सारंडा वन क्षेत्र में संचालित नक्सल विरोधी अभियान का क्या नाम है? तो देखिए, सारंडा वन जो है काफ़ी घना वन क्षेत्र है, तो याद करने के लिए आप याद रखिए कि यहाँ पे एनाकोंडा पाया जाता है। एनाकोंडा मूवी आपने अगर देखा होगा तो अमेजन फॉरेस्ट का सीन दिखाया जाता है। तो यहाँ पे सारंडा वन हमारा समझिए एक तरह का अमेजन वन है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑपरेशन एनाकोंडा। नेक्स्ट है, झारखंड राज्य में संचालित ऑपरेशन नई दिशा का संबंध किससे है? तो नई दिशा का संबंध है नक्सलियों को मुख्य धारा से जोड़ना, यानी जो नक्सली खुद को समर्पित कर चुके हैं, प्रत्यावर्तित कर चुके हैं, उन्हें मुख्य धारा में किस प्रकार से लाया जाए ताकि जो उनका माइंड जो है सही रास्ते पे चल सके और वो विकास की धारा में आगे बढ़ सके। तो ये है ऑपरेशन नई दिशा। आगे है पांचवा नंबर सवाल, इनमें से कौन सा अभियान धनबाद रेलवे स्टेशन पर डकैती रोकने हेतु शुरू किया गया था? तो इसका नाम काफ़ी इंटरेस्टिंग है, एक सेकेंड, इसका नाम काफ़ी इंटरेस्टिंग है ऑपरेशन कॉम्ब। कॉम्ब मतलब क्या होता है? कंघी। झारखंड राज्य में संचालित ऑपरेशन जस्टिस का संबंध किससे है? तो ऑपरेशन जस्टिस का संबंध है मजदूरों को न्यूनतम मजदूरी सुनिश्चित कराना। नेक्स्ट है छठवां नंबर सवाल हो गया, सातवां देखते हैं, झारखंड राज्य में संचालित ऑपरेशन वरुण का संबंध किससे है? तो ऑपरेशन वरुण का संबंध है पेयजल की समस्या का समाधान करना। झारखंड राज्य में संचालित ऑपरेशन धन्वंतरी का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है नकली दवाओं पर प्रतिबंध लगाना। नेक्स्ट है, झारखंड में संचालित ऑपरेशन मुस्कान का प्रमुख उद्देश्य क्या है? ऑपरेशन मुस्कान का प्रमुख जो उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है राज्य के लापता बच्चों को ढूंढना। नेक्स्ट है दसवां नंबर सवाल और आज का आखिरी प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सही है? तो क्या, चलिए ऑप्शन पढ़ते हैं। पहला, लोहरदगा जिले में महिला पुलिस समूहों के द्वारा नक्सलियों के खिलाफ ऑपरेशन जो चलाया गया था उसका नाम था डबल बुल। तो क्या ये कथन सत्य है? दूसरा पढ़ते हैं, झारखंड में झारखंड के बूढ़ा पहाड़ क्षेत्र में नक्सलियों के खिलाफ सीआरपीएफ और राज्य सरकार द्वारा ऑपरेशन ऑक्टोपस चलाया गया था। तो ये कल के अगर आपने सेट मेरा देखा होगा तो उसमें दिया हुआ था क्वेश्चन कि ऑपरेशन ऑक्टोपस का संबंध किस जिले से है, तो वो गढ़वा इसका आंसर था। तो इसका आंसर दोनों सही है, ऑपरेशन सॉरी ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों सही है। बूढ़ा पहाड़ क्षेत्र में जो ऑपरेशन चलाया गया था उसका नाम ऑक्टोपस है। और लोहरदगा जिले में महिला पुलिस ने महिला पुलिस के समूहों द्वारा नक्सलियों के खिलाफ जो ऑपरेशन चलाया गया था उसे डबल बुल कहते हैं। तो नक्सलियों से संबंधित बहुत सारा है, तो एक जगह उसको कलेक्ट करके आप याद रखिए। ऑक्टोपस अगर आया तो कहाँ पे, बूढ़ा पहाड़ क्षेत्र में, लोहरदगा में अगर आए तो डबल बुल। उसी तरीके से देखिए पहला और दूसरा हमने देखा था, पहला देखते हैं ऑपरेशन ग्रीन हंट, तो ग्रीन हंट भी है नक्सलियों का। ऑपरेशन अग्निदूत नक्सलियों से संबंधित है। उसके बाद सारंडा वन में एनाकोंडा। तो देखिए इतने सारी योजना योजना बोल रही हूँ, ऑपरेशन है जिसका संबंध जो है नक्सलियों से है। बाकी सब जो है और भी है एक दो, उसे भी याद रखिए। और जैसे कि ऑपरेशन जस्टिस हो गया, ऑपरेशन कोम्ब हो गया। तो दोस्तों वीडियो यहीं समाप्त होता है। पसंद आए तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, bye bye.